Hello friends, नमस्कार। share market एक और वीडियो में आपका स्वागत है। अभी हम बात करेंगे टाटा मोटर की। टाटा मोटर देखिए कल की डेट में चार मई को इसका टारगेट प्राइस क्या हो सकता है। सो, इस चीज़ों के लिए हम तीन चीज़ों का सहारा लेंगे। नंबर एक चार्ट, नंबर दो आर एस आई, नंबर तीन option chain. Chart, R S I, option chain तीनों चीज़ों से हम देखेंगे इसका टारगेट प्राइस कितना हो सकता है। तो सबसे पहले हम चलते हैं चार्ट पे, आर एस आई डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। आर एस आई इसका तैंतालीस पॉइंट नौ चार अभी दिख रहा है। ये आर एस आई का चार्ट आपको दिख रहा है। मैंने आपको बताया हुआ है कि आर एस आई तीस से अस्सी के बीच में, तीस पे होता है लगभग आसपास होता है तो ओवरसोल्ड जोन में होता है, अस्सी के आसपास होता है लगभग ओवरबॉट जोन में होता है। अभी आर एस आई इसका तैंतालीस पॉइंट नौ चार चल रहा है, तो ये जो है तीस के ज़्यादा नज़दीक है और अस्सी से ज़्यादा दूर है। इसका मतलब कि ओवर सोल्ड जोन के ज़्यादा नज़दीक है, लगभग ओवर सोल्ड जोन के आसपास है। ओवर सोल्ड जोन के आसपास कोई शेयर होता है तो उसका क्या मतलब होता है, वहां से एक बाउंस बैक दिखा सकता है, सीधा सा सीधा मतलब है। तो आर एस आई इंडिकेटर क्या बोल रहा है, एक बाउंस बैक दिखा सकता है ऊपर की तरफ। कहाँ तक जाएगा ये हम जो है चार्ट से डिस्कस करेंगे। अब ये देखिए, हमने आज की डेट में ये चार्ट लगाया था। ये जो है तीन मई को जो है शेयर प्राइस दो सौ नब्बे से दो सौ चौरानवे पंचानवे रुपए पे क्लोज हुआ है। ये देखिए दो सौ तिरानवे रुपए दस पैसे पे क्लोज हुआ है, राइट। क्यों मार्केट थोड़ा सा नीचे गैप डाउन ओपन हुआ था और दिन भर मार्केट ऊपर नीचे ऐसे करके फ्लक्चुएट होता रहा। बस लास्ट टाइम में लगभग दो बज के पंद्रह मिनट पे, ये देख रहे हैं दो बज के पंद्रह मिनट पे ये जो है एक बाउंस बैक दिखाया। यहाँ से दो सौ नब्बे से दो सौ चौरानवे रुपए तक गया और फिर जो है बानवे इक्यानवे उसी दो सौ तिरानवे रुपये दस पैसे के आसपास क्लोज हुआ है। सो दोस्तों ऊपर की तरफ कहाँ तक जाएगा, हम सबसे पहला टारगेट दो सौ पंचानवे, then तीन सौ, तीन सौ पाँच रुपये एक रुपये तक जा सकता है दोस्तों।